Welcome you all guys PKR TECH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। I hope you are doing well. GATE 2021 की सीरीज हम कंटिन्यू करेंगे। नेटवर्क थ्योरी की सीरीज चल रही थी, तो प्रीवियस वीडियो में अपन ने बात की थी कि किस किस तरीके से अपने Rth की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक न्यूमेरिकल के थ्रू किस तरीके से, जो मैंने पिछले वीडियो में समझाया था कि शॉर्ट सर्किट से Rth की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो अपने न्यूमेरिकल के थ्रू समझेंगे कि किस तरीके से Rth की वैल्यू शॉर्ट सर्किट से अपने या ओपन सर्किट से अपने सॉल्व करते हैं। आप मेरा कोर्स प्रेफर कर सकते हैं GATE के लिए, S S C J E के लिए, P S P C L के लिए, I E S के लिए, U P P C L के लिए, N L C, P G C L, R S M, S S B के लिए, इन सब कोर्सेज़ के लिए आप नेटवर्क थ्योरी का ये कोर्स प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि नेटवर्क थ्योरी में जो बेसिकली रहता है जो कंटेंट वो सबके लिए ऑलमोस्ट सेम रहता है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन JEE में भी आपको देखने को मिल सकते हैं और GATE एग्जाम में भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आप किसी भी एग्जाम के लिए नेटवर्क थ्योरी का ये कोर्स प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि ये सबके लिए कॉमन ही है। साथ ही मैंने इस कोर्स में बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम के जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं उनको बिल्कुल कंबाइन कर दिया है। इसके अंदर बिल्कुल बता दिया है कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं, वो नोट्स के अंदर ही डाल दिए हैं, जिससे आपको बेनिफिट रहेगा। आपके क्वेश्चन भी इसके अंदर ही कवर हो रहे हैं। देखिए, आप जब आपका कोर्स ये कंप्लीट होगा उस टाइम आपको रियलाइज होगा कि अपन ने कितने सारे क्वेश्चन इस कोर्स के अंदर ही डिस्कस कर लिया है और कितने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो नोट्स के अंदर डिस्कस कर लिए वो क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, I hope you are enjoy. चलिए स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर वी बिगेन, मेरा नाम है प्रदीप कुमार और मैं अनअकैडमी पर भी पढ़ाता हूँ। चलिए आज अपने बात करेंगे कि किस तरीके से किसी भी सर्किट के लिए अपने Rth की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। VTH की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए कोई मेथड नहीं था फिक्स, एक ही मेथड था कि आप किसी भी तरीके से आप वहाँ पे वोल्टेज को कैलकुलेट कर दीजिए, चाहे आप नोडल लगाइए, KVL KCL लगाइए, कुछ भी लगाइए, आपको डायरेक्ट ही वहाँ पे VTH की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। लेकिन Rth की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं। जब dependent source दिया रहता है या independent source दिया रहता है तो ये उन बातों पे डिपेंड किया जाता है कि आपका सर्किट कैसा है। तो अपने बात कर रहे थे कि dependent source दिया रहता है तो क्या-क्या मेथड अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने पिछले प्रीवियस वीडियो में मैंने बता दिया था कि किस तरीके से अपने को शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट से अपने को सॉल्व करना है Rth की वैल्यू को। तो इस वीडियो में अपने न्यूमेरिकल के थ्रू समझते हैं कि किस तरीके से Rth के वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो क्वेश्चन दिया गया है, find the Rth in the given network.
तो क्वेश्चन दिया गया है find the Rth in the given network between A and B. तो आपको सबसे पहले देखना है कि ए और बी पॉइंट कहाँ पे हैं। ए और बी पॉइंट ये हैं, इन दोनों के बीच में टू ओम का रेजिस्टेंस आपको देखने को मिल रहा है। टू ओम का रेजिस्टेंस के अलावा आपको कुछ भी यहाँ देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही आपको बोला गया है कि एक dependent source है, dependent source है जिसका वोल्टेज कितना है, एक वोल्टेज dependent source है और ये वोल्टेज ही सोर्स है, V voltage control voltage source V S V C V S दिया हुआ है आपको, ठीक है। और इसकी वोल्टेज जो है थ्री वी ए बी के बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जितना भी वोल्टेज होगा उसका थ्री टाइम्स यहाँ पे वोल्टेज होगा। तो ये बात आपको बताई गई है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया गया था Thevnin's Therom के लिए, आप सबसे पहले इसको एलिमिनेट कर देंगे और उसके अलावा अगर अपने शॉर्ट सर्किट मेथड फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पे आप शॉर्ट सर्किट कर देंगे, अगर आप ओपन सर्किट मेथड फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पे ओपन सर्किट कर देंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे शॉर्ट सर्किट से कर रहे हैं, अपने शॉर्ट सर्किट की बात करते हैं जनरली। तो शॉर्ट सर्किट की बात करता हूँ तो शॉर्ट सर्किट में ओपन सर्किट से क्या निकालते हैं, वोल्टेज निकालते हैं, जो मैंने आपको पहले बता दिया कि वी टी एच किस तरीके से निकालते हैं। लेकिन अपने यहाँ पे क्या निकालना है, Rth निकालना है। तो Rth के लिए मैं किसकी बात करूँगा, शॉर्ट सर्किट की बात करूँगा, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट की बात करूँगा तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ए और बी को शॉर्ट कर दूंगा। जैसे ही ए और बी को शॉर्ट कर दूंगा, इसका मतलब वी ए जो पोटेंशियल होगा वो किसके इक्वल होगा, बी बी के पोटेंशियल, क्योंकि बिल्कुल सेम ही है ना, तो सेम है तो शॉर्ट सर्किट कर दिए तो सेम पोटेंशियल पे होंगे। अब दोनों के पोटेंशियल सेम है तो वी ए बी कितना हो जाएगा, देखिए वी ए बी हो जाएगा V A minus V B. अब V A minus V B दोनों सेम ही है तो जीरो आ जाएगा, तो वी ए बी जीरो आ जाएगा तो थ्री वी ए बी कितना आ जाएगा, वो भी जीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे थ्री वी ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे थ्री वी ए बी की वैल्यू जीरो आ जाएगी, ठीक है। तो अब इस सर्किट को दोबारा से रीअरेंज कर लेंगे। यहाँ पे इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, जब इसकी वैल्यू जीरो है तो इन दोनों को शॉर्ट कर देंगे। इन दोनों को शॉर्ट मैं पहले ही कर चुका हूँ। तो इस तरीके से एक सर्किट बन जाएगा जिसमें टू के और वन के ये पैरेलल में हो जाएगा और टू के यहाँ पे इस तरीके से इसके सीरीज में ये जैसे है वैसे दिखा देंगे। तो इस सर्किट को अपने लिखते हैं किस तरीके से आ जाएगा। ये देखिए टू के और वन के ये पैरेलल में आ गया और टू के इसके सीरीज में है और यहाँ पे शॉर्ट है। अब आप देखिए जो करंट है हमेशा ही लो रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करती है। तो इस एक तो ये तरीका होता है कि इस सर्किट और इस, इस रेजिस्टेंस में से कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी, क्योंकि शॉर्ट सर्किट आपको दिख रहा है तो करंट हमेशा लो रेजिस्टेंस पाथ फॉलो करके यहाँ से चली जाएगी, तो इनका कोई भी यहाँ पे मतलब नहीं है। इसके अलावा आप इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं, ये पैरेलल में है, ये भी पैरेलल में है, ये भी पैरेलल में है, तो तीनों पैरेलल में है, तीनों पैरेलल में है तो आर इक्विवेलेंट निकालते हैं अपने। आर इक्विवेलेंट है तो इसका जो रेजिस्टेंस है आर रेजिस्टेंस वो जीरो है, तो जीरो पैरेलल विद वन के, ठीक है, जीरो पैरेलल विद वन के करेंगे तो आपके पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो ही आ जाएगी। ठीक है, उसके बाद में फिर जीरो पैरेलल विद टू के करेंगे तो वैल्यू अब आपके पास कितनी आ जाएगी, जीरो ही आ जाएगी। तो ये आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं, या तो आप इस तरीके से समझ लीजिए कि शॉर्ट सर्किट से पहले शॉर्ट सर्किट में ही करंट फ्लो करेगी, इन दोनों रेजिस्टेंस में फ्लो करेगी नहीं, तो इन दोनों को हटा सकते हैं, या फिर आप इक्विवेलेंट सर्किट से भी, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस से भी बात कर सकते हैं। ये मैंने पहले भी बताया था आपको इस क्वेश्चन के थ्रू, उसमें भी मैंने इस तरीके से इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला था। आई होप आपको याद होगा कि मैंने बेसिक के अंदर बताया था। ठीक है, अब अपने नेक्स्ट इस सर्किट को और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे फाइव के और टू के ये सीरीज में था और ये शॉर्ट में था, ये दोनों एलिमिनेट हो गए। तो इस सर्किट को देखिए मैंने इस तरीके से बना दिया है, फाइव के और टू के सीरीज में था और बाकी सब दोनों को एलिमिनेट कर दिया और यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो गया। तो अब अपने को क्या करना है कि I S C की बात करनी है कि I S C किस तरीके से कैलकुलेट करना है। तो आपको एक ही वोल्टेज सोर्स दिखाई दे रहा है, उसके अलावा एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। तो I S C की वैल्यू easy way में कैलकुलेट कर सकते हैं, five divide by two multiply by ten की पावर थ्री हो जाएगा, क्योंकि टू के है रेजिस्टेंस की वैल्यू। तो I S C की वैल्यू यहाँ पे easy way में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए जब भी मैंने इसको स्टेप्स सिखाए थे आपको, जब इसका थ्योरी पार्ट मैंने बताया था उस टाइम आपको बताया था कि सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट जो अपनी होती है इस, इस तरह से अपने Rth निकालने के लिए, तो आपको I S C की वैल्यू किसी भी तरीके से निकालनी है या फिर I S C की वैल्यू आपको दी हुई रहेगी, दो ही तरीके होंगे। तो अपन ने क्या किया, I S C की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट कर ली। तो आपके पास अगर I S C की वैल्यू आ गई तो उसके बाद में वी टी एच की वैल्यू तो आप पहले से ही कैलकुलेट करके बैठे होंगे ओपन सर्किट से, तो वी टी एच की वैल्यू पहले से ही कैलकुलेट करके बैठे होंगे, तो इसके बाद में इसका मतलब काम खत्म हो गया। आप अपना मैंने क्या बताया था, Rth की वैल्यू क्या होती है, V S C by I S C. V S C, V S C से क्या निकलता है, जब ओपन सर्किट करते हैं तो वी टी एच, और शॉर्ट सर्किट करते हैं तो क्या निकलता है, Rth निकलता है। लेकिन यहाँ पे I S C की वैल्यू कैलकुलेट करके फिर Rth निकलता है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको वी टी एच तो मैंने पहले वी और ए के बीच में, ए और बी के बीच में क्या करेंगे, लोड को एलिमिनेट कर देंगे। लोड को एलिमिनेट करके अपने वी टी एच निकाल लिया, वो यहाँ पे पुट कर दीजिए। और I S C की वैल्यू अपन ने अभी अभी कैलकुलेट कर दी, ये I S C की वैल्यू है, तो ये यहाँ पे पुट कर दीजिए। किस तरीके से देखिए, वी टी एच की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव थी और I S C की वैल्यू अभी निकाली है फाइव डिवाइड बाई टू की पावर टू मल्टीप्लाई बाई टेन की पावर थ्री। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो Rth की वैल्यू टू हंड्रेड आएगी। तो ये मैंने क्वेश्चन पहले भी बताया था, उसमें भी वैल्यू कितनी आई थी, टू हंड्रेड आई थी। तो वो आपका यहाँ क्वेश्चन बिल्कुल वेरीफाई हो चुका है कि इस मेथड से भी अपने easy way में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास रेजिस्टेंस की वैल्यू सेम ही आएगी, कोई भी डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप इस तरीके से easy way में इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा मेथड है, बहुत ही बहुत ही कम टाइम में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इसकी एक कंडीशन होती है इसकी, जो मैंने पहले भी आपको बताई थी, the above method is of calculation of Rth can be applied when the original network is having at least one independent source. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपका वन इंडिपेंडेंट सोर्स आपका यहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए। जब भी आपका इंडिपेंडेंट सोर्स प्रेजेंट नहीं होना होता है तब आपको हमेशा ही उस मेथड को फॉलो करना है जब आपको वन वोल्ट या वन एम्पियर सोर्स आपको मान के लेना है ए और बी के बीच में, ठीक है, और वहाँ से Rth की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। वो मेथड हम आपको तब फॉलो करना है जब आपको वन इंडिपेंडेंट सोर्स आपको देखने को नहीं मिले। जब भी वन इंडिपेंडेंट सोर्स आपको देखने को मिले तो आप इसी मेथड को फॉलो कीजिएगा, क्योंकि ये मेथड काफ़ी ईजी है और आप इजीली इसको अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल ये मैंने स्टेप्स के थ्रू समझाया, इसलिए इतना टाइम लगा है, बाकी आप बहुत ही कम टाइम में इसको सॉल्व कर सकते हैं। जबकि उस मेथड में हो सकता है आपको वोल्टेज निकालने के लिए थोड़ा टाइम लग जाए। वो भी मेथड इजी है, ज़्यादा टफ नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इस मेथड को प्रीफर करेंगे तो आप बहुत जल्दी जल्दी पहुंच जाएंगे। जहाँ पे आपको 60 सेकंड लगने चाहिए थे वहाँ आपको 30 सेकंड में ही आंसर मिल जाएगा। ठीक है, I hope you are understand this video. उसके बाद में अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरीके का डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही आप ये बता सकते हैं कि इस वीडियो, ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही आप ये बता सकते हैं कि अगर आप, आपको पीपीटी के थ्रू कैसा लग रहा है। अगर आपको पीपीटी के थ्रू अच्छा नहीं लग रहा है तो अपने दूसरे मेथड से भी अपने, अपने चालू अपने कंटिन्यू कर सकते हैं किस तरीके से आपको आगे आगे पढ़ना चाहिए। उसके बाद में आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ये वीडियो, जो भी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, AE की प्रिपरेशन कर रहे हैं या GATE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। उससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे तो मेरे को भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए इसी तरीके से और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आता रहूँगा। और एक और बात है कि इसमें वीडियो का ड्यूरेशन थोड़ा शॉर्ट कर दिया है मैंने, क्योंकि पहले जो वीडियो मैं डालता था वो काफ़ी बड़े बड़े डालता था, अब थोड़े छोटे डाल दिए हैं, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको बहुत ही कम टाइम में एक मतलब पार्ट टाइम की तरह आप इसको छोटा छोटा वीडियो देखते रहें और फिर उसके बाद में आपका नेटवर्क थ्योरी के छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं जो वीकनेस रहती है। एक बार क्या होता है कि वी-, आ-, आपका कोर्स अगर कंप्लीट किया हुआ है पहले से ही तो आपके छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो कई बार वीक रह जाते हैं, तो वो आपको अच्छे तरीके से कवर हो जाएं इस वीडियो के थ्रू। साथ ही अगर अपने को किसी भी तरीके का डाउट हो तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करते हैं, उस कर सकते हैं, उस, उसका लिंक भी अपने को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप उसको लिंक के थ्रू आप उसको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वो वहाँ मैं एक्स्ट्रा कोई पीडीएफ भी डालता रहता हूँ कि किसी भी तरीके के जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसकी पीडीएफ डालता रहता हूँ, वहाँ आप ज्वाइन कर दीजिएगा। साथ ही क्या होता है कि आप वीडियो को देखें जब भी तो पूरा देखा कीजिए, क्योंकि वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तभी आपको पूरा कंटेंट आपको अच्छे से समझ में आएगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपको स्टार्टिंग में देखेंगे कि यार नहीं, नहीं अच्छा नहीं है, तो इसका मतलब आपको वीडियो फिर पूरा कंटेंट तो समझ में नहीं आएगा। आपको एक बार पूरा वीडियो देखना है। कोई भी वीडियो बहुत छोटा वीडियो बनाता हूँ।